Hello everyone, welcome to this amazing platform iPaper Classes. Education is the key to success in life. तो दोस्तों फिर से एक बार नए सेशन में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक ज़रूरी मतलब वीडियो लेके आ चुका हूँ, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि काफ़ी स्टूडेंट्स की जो प्रॉब्लम आ रही है ना, तो उनको हम आज अब सोल्व आउट करेंगे। ठीक है, क्या प्रॉब्लम है भाई? तो काफ़ी सारी प्रॉब्लम है कि सर हमारा जो है करेक्शन लिंक आएगा या नहीं आएगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स कह रहे हैं सर हमने जो फ़ोटो खिंचाया है, जो सबमिट किया है, उसका बैकग्राउंड ब्लू है, नेवी ब्लू है, ब्लैक है, वाइट है, तो सर कौन सा चाहिए कौन सा नहीं चाहिए। और एक परेशानी और भी है दोस्तों, जो सर हमारी फ़ीस जमा हो चुकी है और हमने मतलब जो हमने सिग्नेचर किए थे वो ब्लू पेन से किए हैं, ब्लैक पेन से किए हैं, तो काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स है भाई। तो इन सभी प्रॉब्लम्स को सोल्व आउट करेंगे। ठीक है स्टूडेंट, तो बने रहिएगा और शेयर कर दीजिएगा एक बार क्लास को, क्योंकि बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपकी क्लास होने वाली है। आप देख लीजिए दोस्तों, ऑफिशियल नोटिस मैंने खोल रखा है अपनी स्क्रीन पर। ठीक है, ये रहा आपका I C R Indian Agriculture Research Institute की तरफ से दोस्तों ये ऑफिशियल अपडेट है। तो बात करें दोस्तों, ये रहा आपका इंस्ट्रक्शंस है, ये सारी आपकी पता ही है दोस्तों। अप्लाई डेट तो आपकी ट्रांसफ़र हो ही चुकी है, बीस तारीख तक हो चुकी है अप्लाई डेट। ठीक है, पहले अट्ठारह बारह थी ना, तो अब बीस एक तक आप फॉर्म भर सकते हैं। अभी दोस्तों कोई मतलब एडमिट कार्ड से या कोई आपके Exam Date से कोई भी अपडेट नहीं है, तो उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, पहले आप इन्हें देख लीजिए। आपकी दोस्तों ये जो जितनी प्रॉब्लम्स है ना, उनके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे, पहले देख लीजिए कैसे कैसे है। एक, एक तो दोस्तों ये दिखा रखा है इन्होंने, ये रहा कि उम्मीदवारों को ऑनलाइन, ये वाली जो लाइन है दोस्तों, उम्मीदवारों को ऑनलाइन आवेदन भरते समय सही विवरण देने में अत्यधिक साव-, सावधानी बरतनी चाहिए। मतलब आपके मतलब जो फॉर्म फिल करेंगे अच्छे तरीके से करना दोस्तों, नहीं तो एक बार आपका फॉर्म फिल हो गया ना तो फिर वो दोस्तों आपका करेक्शन में नहीं आएगा, मतलब संपा-, संपादित नहीं किया जाएगा दोस्तों दोबारा से। ठीक है, यदि आपने एक बार फॉर्म भर दिया है, अगर आपकी एक बार फीस जमा हो गई तो दोस्तों वापस नहीं होगी। ठीक है, चाहे वो फिर फॉर्म गलत हो या सही हो। आगे हम बात करें दोस्तों, ये रहा, एक बार जमा किया गया आवेदन वापस नहीं किया जा सकता। ठीक है, और एक बार भुगतान किया गया शुल्क भी वापस नहीं किया जाएगा भाई। समझ में आया सभी को? तो दोस्तों जितनी भी ये लाइंस है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाती है आप सभी के, सारे सॉल्यूशन इसमें है। ठीक है, अब देखते रहिए एक एक करके, सभी क्लास को शेयर कर देना, लाइक कर देना सेशन को जितने भी स्टूडेंट्स हैं। आगे देखते भाई आगे क्या दिया है इन्होंने। सिग्नेचर और फोटो से रिलेटेड काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स है, तो उनके बारे में देखते हैं। थोड़ा जूम कर लेते हैं, आपको दिख जाना चाहिए बस। तो ये रहा दोस्तों, ये जो आपकी फ़ोटोग्राफर से रिलेटेड है, मतलब फ़ोटो से रिलेटेड है, इसमें दोस्तों कहा गया है कि आपको रंगीन फ़ोटो होना चाहिए बस, हल्के बैकग्राउंड के साथ। इसमें कोई बैकग्राउंड मेंशन नहीं कर रखा है कि आपको ब्लैक लेना है, नेवी ब्लू लेना है, वाइट लेना है। हल्के बैकग्राउंड के साथ आपका फ़ोटो होना चाहिए, कोई भी फ़ोटो चल जाएगा, बस आपका तीन हफ्ते से पुराना ना हो। क्या दोस्तों, तीन हफ्ते से पुराना नहीं होना चाहिए फ़ोटो। अब काफ़ी स्टूडेंट्स बोलेंगे सर हमने तो एक महीने पहले पुराना डाल दिया, कोई बात नहीं भाई, डाल दिया तो डाल दिया, समझ में आया, डाल दिया, कोई उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आपका, क्योंकि इसमें डेट भी मेंशन नहीं कर रखी कि फ़ोटो पे आपकी डेट होनी चाहिए।
समझ में आया? तो दोस्तों सभी फ़ोटोज़ डाल सकते हैं, कैसा भी डाल दीजिए भाई। बस ये ध्यान रखना दोस्तों, जितने भी जो भी आप फ़ोटो डालेंगे ना, उसे लास्ट तक आपको रखना है। एग्ज़ाम देने जाए तब भी वही फ़ोटो लेके जाना है और आपकी जितने भी जो प्रक्रियाएँ होंगे उन सब में वही फ़ोटो चलेगा, ठीक है। इन्होंने मेंशन कर रखा है एकदम अच्छे तरीके से। तो फ़ोटो से रिलेटेड हो गया भाई। <clears throat> आगे देखिए आपके हस्ताक्षर से रिलेटेड, सिग्नेचर से रिलेटेड काफ़ी स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम है। तो भाई इसमें साफ साफ मेंशन कर रखा है कि आपका सफ़ेद कागज़ पर आपके ब्लैक पेन से हस्ताक्षर होने चाहिए। समझ में आया दोस्तों? आपको ब्लैक पेन से हस्ताक्षर करने हैं, काले पेन से हस्ताक्षर नहीं करने हैं। सॉरी, हाँ मतलब ब्लू पेन से नहीं करने हैं। और जितने भी स्टूडेंट्स ने ब्लू पेन से किया है तो अब उनका पता नहीं भाई क्या होगा, ठीक है। या तो करेक्शन लिंक आना चाहिए, नहीं आया तो फिर पता चल जाएगा क्या होने वाला है, वो तो आगे देखी जाएगी, ठीक है। अब भर तो दिया ही ना आपने, आप अपनी तैयारी करिए बस। अब हस्ताक्षर केवल आवेदक द्वारा ही होना चाहिए, ठीक है, ये तो कोई बात नहीं है। आगे चलते हैं। तो बस ध्यान रखना दोस्तों, ब्लैक पेन अब जितने भी भरेंगे ना वो ब्लैक पेन का यूज़ करना भाई, और स्कैन करके डालना अपने हस्ताक्षर को, ठीक है, स्कैन करके डालना है आपको। आगे देखिए दोस्तों, आगे भी कुछ होगा तो पढ़ेंगे अच्छे से थोड़ा, ठीक है। भुगतान के बारे में दे रखा है इसमें आपको फ़ीस कैसे कैसे जमा करनी है भाई। तो इतना ही था दोस्तों, ये जो कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन्स थी ये मैंने आपको बता दी थी कि आपकी एक तो दोस्तों सिग्नेचर ब्लैक पेन से करने हैं, ठीक है, वाइट पेपर पर ब्लैक पेन से करके आपको उसे स्कैन करना है तब चढ़ाना है। दूसरी दोस्तों फोटो से बात करें तो कोई सा भी बैकग्राउंड हो भाई, हल्का बैकग्राउंड होना चाहिए और बाकी फिर उसमें तीन हफ्ते से पुराना ना हो। और आगे दोस्तों आवेदन की बात की गई है तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो अब भरेंगे तो भाई अच्छे से भरना, एक ही बार भरना, ठीक है, क्योंकि दोबारा आपका कोई करेक्शन लिंक मुश्किल है। इन्होंने साफ साफ मेंशन कर दिया है कि करेक्शन लिंक नहीं आएगा तो नहीं आएगा। तो समझ में आया दोस्तों, ये थी आपकी कुछ इंस्ट्रक्शंस जो मैंने बताई आपको, ठीक है। शेयर कर देना, लाइक कर देना सेशन को। तो मिलते हैं दोस्तों ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में। और जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो सभी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपकी आई सी आर की तैयारी ज़ोरों शोरों से iPaper Classes करा रहा है, ठीक है।